नमस्कार। आज चर्चा करेंगे आंग्ल मैसूर संबंध के बारे में और इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे टॉपिक हैं कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, कौन उसमें जीता, कौन सी संधि हुई, Tipu Sultan का चरित्र कैसा था, क्या वो धर्मनिरपेक्ष था कि नहीं था, मैसूर का इतिहास क्या रहा है। ऐसे बहुत सारी बातें हैं जिसको इसमें डिस्कस करेंगे और ये prelims point of view in the IAS examination is very important. Also जो वनडे एग्जाम्स होते हैं उसके लिए भी महत्वपूर्ण है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज का डिस्कशन। अगर हम थोड़ा सा दक्षिण भारत का मैप देखेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर जो है दिल्ली सल्तनत थी ही, और इधर देखेंगे तो यहाँ पर मराठा साम्राज्य था, यहाँ पे एम फॉर मराठा लिख देते हैं। इधर जो है वो निज़ाम का था और यहाँ पर जो है मैसूर का था। लेकिन ये जो नक्शा है वो नक्शा थोड़े से बाद का है। अगर इसके पहले का नक्शा हम देखेंगे तो एक हम और नक्शा बना लें ऐसे दक्षिण भारत में, तो सबसे पहले विजयनगर साम्राज्य जो है हुआ करता था पूरे दक्षिण भारत में। यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य हुआ करता था, विजयनगर साम्राज्य। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना सन 1336 में हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई थे। तो उनका नाम था, एक का नाम है हरिहर हरिहर और दूसरा का नाम है बुक्का। ये दोनों भाई थे। इन दोनों भाइयों ने मिल करके 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी और 1336 से लेकर के 1485 तक इन्होंने यहाँ पर राज किया और इसका एक वंश का नाम रखा। इस वंश का नाम था संगम वंश। यानी कि संगम वंश की स्थापना किसने की थी, तो संगम वंश की स्थापना हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई थे, इन्होंने की थी। और इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना भी की थी जो कि 1336 से 1485 ईस्वी तक चला। इसको संगम वंश के नाम से जाना जाता है। इसके बाद विजयनगर साम्राज्य पे जो है आक्रमण हो गया। आक्रमण होने के बाद इस पे एक नया वंश आया। इस वंश ने 1485 से लेकर के 1503 तक यहाँ पर शासन किया। इस वंश का नाम था सुलुव वंश, सुलुव वंश। फिर इसके बाद विजयनगर साम्राज्य में फिर से आक्रमण हुआ, सुलुव वंश के ऊपर आक्रमण कर दिए आक्रमणकारियों ने और उन्होंने इस पे फिर से कब्जा कर लिया आक्रमणकारियों ने। तो उन्होंने 1503 से लेकर के 1565 तक यहाँ पर कब्जा बनाए रखा और इन्होंने एक वंश की स्थापना की थी जिसका नाम था तुलुव वंश। तुलुव वंश के ही एक राजा हैं राजा कृष्णदेव राय, जिसके बारे में सभी जानते हैं। राजा कृष्णदेव राय, तेनाली रामन, इनकी कहानी सभी लोग जानते ही हैं। तो राजा कृष्णदेव राय जो थे वो तुलुव वंश के ताल्लुकात रखते थे और राजा कृष्णदेव राय जो विजयनगर साम्राज्य से ताल्लुकात रखते थे, जो कि तुलुव वंश के एक महत्वपूर्ण शासक थे। इनके साम्राज्य में जो है बहुत सारे लोग रहते थे जो कि कला और साहित्य को संरक्षण देते थे। और आईएएस के एग्ज़ाम में 2018 के 2019 में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि कृष्णदेव राज जो है कृष्णदेव राय, राजा कृष्णदेव राय जो कि विजयनगर साम्राज्य के एक महत्वपूर्ण राजा रहे हैं, जो कि तुलुव वंश के एक महत्वपूर्ण राजा रहे हैं, इन्होंने किस प्रकार कला और साहित्य को अपने साम्राज्य में संरक्षण दिया था। तो ये आईएएस के क्वेश्चन पूछा गया था। खैर अभी इस पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वो मध्यकालीन इतिहास के बारे में डिस्कशन हो जाएगा। ये थोड़ा सा इसकी पृष्ठभूमि है। फिर 1565 में फिर से एक युद्ध हो जाता है, पता होगा यहाँ पे विजयनगर, और 1565 में यह जब आ गया, 1503 से 1565 के बीच में तुलुव वंश का स्थापना विजयनगर साम्राज्य पर हो गया। इसी बीच में 1526 में यहाँ पर जो है तुर्की आक्रमणकारी बाबर, जिसका नाम है बाबर, भारत में आया और 1526 में जो है बाबर दिल्ली पर आक्रमण कर लिया और इसने एक वंश की स्थापना की जिसको बोलते हैं मुगल वंश। मुगल वंश। तो 1526 में बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की, दिल्ली पर आक्रमण किया और 1526 ये वही काल है जब 1503 और 1565 के बीच में तुलुव वंश का शासन विजयनगर साम्राज्य पर चल रहा था। और विजयनगर के बगल में ही एक साम्राज्य और था जिसको बोलते हैं बहमनी साम्राज्य। बहमनी साम्राज्य। तो जिस समय मुगल वंश सत्ता में था, केंद्रीय सत्ता में था, ऊपर दिल्ली में काबिज था, उसी समय दक्षिण भारत में विजयनगर और बहमनी साम्राज्य थे। विजयनगर पे उस समय तुलुव वंश का शासन था और बहमनी साम्राज्य अपने आप में एक चल रहा था। इन दोनों के बीच में 1565 में एक युद्ध हो गया। 1565 में इन दोनों के बीच में युद्ध हो गया, किसके? विजयनगर के बीच में और बहमनी के बीच में 1565 में युद्ध हो गया, जिसको बोलते हैं तालीकोटा का युद्ध। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में या अन्य एग्जामों में ये पूछा भी गया है। तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो तालीकोटा का युद्ध 1565 में होता है। किसके बीच में हुआ था? तो बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के बीच में हुआ था। या ये पूछ ले कि तालीकोटा का युद्ध किस विजयनगर साम्राज्य में किस वंश के समय में हुआ था? तो तुलुव वंश के समय में हुआ था। तो 1565 में तालीकोटा का युद्ध हुआ, बहमनी साम्राज्य विजयनगर पर आक्रमण कर दिए, दोनों का युद्ध हुआ, जिसमें विजयनगर साम्राज्य जो है खंडित हो गया, विखंडित हो गया, बहुत ज़्यादा कमजोर हो गया। बहमनी साम्राज्य का एक प्रकार से इस पर आधिपत्य हो गया और धीरे धीरे मुगल साम्राज्य जो कि बाबर थे 1526 से 1530 तक शायद बाबर रहे थे, फिर 1530 से आगे उनका बेटा हुमायूं रहा था, उसके बाद उनका बेटा अकबर रहा था। तो ये सब धीरे धीरे दक्षिण भारत में भी अपनी पहुंच बढ़ा रहे थे। शुरुआत में तो दिल्ली में मुगल वंश था, लेकिन धीरे धीरे इनका दक्षिण भारत में भी मुगल वंश की स्थापना बढ़ती जा रही थी। तो जब तालीकोटा का युद्ध हुआ 1565 में, तो विजयनगर साम्राज्य जो है विखंडित हो गया और एक साम्राज्य बना मराठा, एक मैसूर, एक निजाम के अंदर में, जिसको बोलते हैं हैदराबाद। हैदराबाद साम्राज्य बन गया। ये दरअसल एक अलग अलग इलाके बन गए जो कि खंडित एक तरीके से विखंडित राजतंत्र की छाया से ग्रसित था उस समय का आ, काल। तो 1565 में जब तालीकोट तालीकोटा का युद्ध हुआ तो विजयनगर साम्राज्य एक तरीके से विखंडित हो गया था, तो यहाँ पर एक नया वंश बना। 1565 में एक नया वंश बना जिसको बोलते हैं वाड्यार वंश। वाड्यार वंश, ये आधा डा है। वाड्यार वंश की स्थापना हुई 1565 में। कब? जब बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के बीच में तालीकोटा का युद्ध 1565 में हुआ था। तो वाड्यार वंश में एक राजा थे जिनका नाम था चिक्का, राजा चिक्का थे। वाड्यार वंश में एक जो राजा थे उनका नाम था राजा चिक्का। इनके अधीन दो अधिकारी काम कर रहे थे, एक का नाम था नंदराज और एक का नाम था देवराज। नंदराज जो है वो सर्वाधिकारी के पद पर थे, सर्वाधिकारी थे ये। और जो देवराज हैं वो अपने एक पद होता है दुलई करके एक पद होता है, दुलवई, दुलवई करके पद होता है, उस पर जो है देवराज थे। तो ये राजा चिक्का का जो गणराज्य था, जो साम्राज्य था, कौन सा साम्राज्य? ये मैसूर वाला साम्राज्य, जो जब ये विखंडित हो गया विजयनगर साम्राज्य, तब जा करके मैसूर बन गया था। मैसूर एक तरीके से कब बना? तो हम कह सकते हैं कि 1565 में बना, चिक्का चिक्का साम्राज्य के अंडर अंडर में, जिसमें नंदराज सर्वाधिकारी थे और नंदराज के अंडर में ही एक व्यक्ति काम कर रहा था सेना के पद पर, सैनिक था, एक साधारण सैनिक था, उसका नाम था Haider Ali. Haider Ali था। तो नंदराज का एक सैनिक था, नंदराज एक सर्वाधिकारी भी था, एक सेनापति भी था। तो इसके सेनापतित्व में एक सैनिक काम करता था जिसका नाम था Haider Ali. Haider Ali एक गरीब परिवार से था, कमजोर पृष्ठभूमि से था, लेकिन पढ़ा लिखा भी नहीं था, लेकिन उसकी जो बुद्धि कौशल है वो बहुत ज़्यादा मजबूत थी। उसकी जो आईक्यू लेवल है या कहें कि जो ईक्यू लेवल है वो बहुत ज़्यादा मजबूत थी। और धीरे धीरे वो अपनी इस बुद्धिमत्ता का प्रयोग करते हुए सैनिक वाले पद से धीरे धीरे वो जा करके और बड़े रैंक पे जाता गया और बड़े रैंक पर जाता गया। और 1565 में ये जब युद्ध हुआ, ये 1503 से 1565 तक वाड्यार वंश चला। तो वाड्यार के वंश के अंदर में राजा चिक्का बने, इनके अंदर में नंदराज और दुलवई, ये जो दो राजा थे, तो ये सब जो है चल रहा था। तो 1565 में जो है ये वाड्यार वंश की स्थापना हुई थी और नंदराज के अंडर में ही जो उनके वंश थे, धीरे धीरे जो सेनापति के पद पर थे, तो बाद में जा कर के Haider Ali उन्हीं के सेना में शामिल हो गए नंदराज के अंडर में ही। ये लगभग डेढ़ सौ दो सौ साल की बात की बात है जब Haider Ali नंदराज वाले जो एक तरीके से कह लें पार्टी है या उसका जो वंश है धीरे धीरे जब आगे बढ़ता गया तो उनकी सेना में Haider Ali शामिल हो गए। और ये बहुत अच्छा काम किया। इनका जन्म अगर देखें Haider Ali का तो 1721 में हुआ था। आ, कुछ लोग कहते हैं 1720 में इनका जन्म हुआ था, लेकिन 1721 में जैसे विपिन चंद्रा की किताब में लिखा हुआ है 1721 में इनका जन्म हुआ था। और ये वाडियार वंश के अंडर में काम कर रहे थे, एक सैनिक थे और सैनिक से धीरे धीरे इनका प्रमोशन होता गया, बहुत कुशल थे ये। और 1755 में इन्होंने फ्रांस की मदद से डिंडीगुल में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी। उस ना, उसका नाम है डिंडीगुल, डिंडीगुल। और जब आंग्ल और मैसूर का जब तीसरा युद्ध होता है 1790 से 1792 के बीच में, तो ये डिंडीगुल वाला क्षेत्र, डिंडीगुल, मालाबार और एक स्थान और है, वो वाला क्षेत्र मैसूर को जो है, मैसूर साम्राज्य को अंग्रेजों को दे भी देना पड़ा था। तो डिंगुल वही, डिंडीगुल वही स्थान है जहाँ पर 1755 में Haider Ali ने आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी। आधुनिक शस्त्रागार जहाँ पर शस्त्र वगैरह रखे जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कुशल था। और ये 1760 में क्या हुआ, 1760 में जो वो वाला वंश चल रहा था उसके जो प्रमुख सेनापति थे उनकी इसने हत्या कर दी और 1761 में ये मैसूर का स्वतंत्र शासक बन गया। यानी Haider Ali मैसूर का स्वतंत्र शासक कब बना, तो 1761 में बना। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं ऐसे। तो ये धीरे धीरे Haider Ali मैसूर के स्वतंत्र शासक के रूप में बन गए। अब जब स्वतंत्र शासक के रूप में बने तो ये बढ़िया काम करते रहे, अपने साम्राज्य को जो है धीरे धीरे विस्तार करते रहे। और विस्तार करने के क्रम में उस समय अंग्रेज भी थे। इसी समय 1764 का समय है जब बक्सर का युद्ध हुआ था, 1757 का समय है जब प्लासी का युद्ध हुआ था। तो अंग्रेज़ों की जो पकड़ है वो उत्तरी भारत में बंगाल वाले क्षेत्र में, अवध वाले क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बढ़ी गई थी पहले भी। और 1761 वही समय है जब Haider Ali मैसूर के बन गए थे। इसके पहले हैदराबाद जो है पता होगा, जब 1707 में मुगल वंश का जो एक प्रमुख राजा है, जब 1707 में उसका मृत्यु हो गया था औरंगज़ेब का, जब औरंगज़ेब की 1707 में मृत्यु हो गई थी तो धीरे धीरे मुगल सत्ता जो है कमज़ोर होती गई और उसका जो पकड़ है पूरे भारत में वो धीरे धीरे वीक होता गया, कमज़ोर होता गया, जिसके कारण से मराठा, मैसूर, हैदराबाद, उधर बंगाल, यहाँ पर बंगाल, यहाँ पर अवध, दिल्ली के आसपास में यहाँ पे कहें राजपुताना राज्य, यहाँ पर सिखों का जो पंजाब है वो सब अस्तित्व में आने लगा। तो पूरा ये विखंडित हो चुका था भारत। देख रहे हैं दिल्ली जब 1707 में टूटी, औरंगजेब की मृत्यु हुई, तो सिखों का, राजपुताना का, मराठा, मैसूर, हैदराबाद, बंगाल, ये सारे के सारे विखंडित हो चुके थे, टूट चुके थे। हैदराबाद उसी समय बना था 1724 में, इसकी स्थापना की थी निज़ामुल मुल्क आसफ जाह ने। निज़ाम उल मुल्क आसफ जाह, ने इसकी स्थापना करी थी 1724 में, और 1748 में निज़ामुल मुल्क आसिफ जाह की मृत्यु हो गई थी। तो धीरे धीरे हैदराबाद भी जो है वो विखंडित राज्यतंत्र की छाया से ग्रसित हो गया था। बंगाल जो है इसकी स्थापना लगभग 1717 में मुर्शिद कुली खां और अली वर्दी खां नाम के दो जो बहुत ही प्रमुख सेनापति से, से, एक तरीके सैनिक थे, सेनापति थे, बहुत ही कुशल थे, योग्य थे, उन्होंने बंगाल साम्राज्य की एक स्वतंत्र रूप से स्थापना कर दी थी। ये मुर्शिद कुली खां जो है उसको सन 1700 में जो है दीवान घोषित किया गया था बंगाल का। फिर 1717 में उसको जो है सूबेदार बना दिया गया था। फिर धीरे धीरे ये जा करके 1700 में दीवान बनाया गया था। 1717 में आ, पहले दीवान था, फिर 1717 में मुर्शिद कुली खां को सूबेदार बना दिया गया था और 1727 में जो है मुर्शिद कुली खां की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद धीरे धीरे उसका शासन वहाँ पर चल रहा था। फिर सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ और प्लासी का जब युद्ध हुआ तो बंगाल पे अंग्रेजों का हो गया पूरा। फिर अवध है, अवध की स्थापना लगभग 1720 के आसपास में, 1724 के आसपास में ही, 1724 के आसपास अवध की स्थापना जो है एक लोगों ने की थी। सादत खां बुरहानुल मुल्क इनका नाम है, यहाँ पे लिख दें सादत खां बुरहान उल बुरहान उल मुल्क। इसने 1724 के आसपास अवध की स्थापना कर दी थी। यहाँ पर सिख वाला जो है तो रणजीत सिंह के अंदर में, रणजीत सिंह के अंदर अंडर में ये पंजाब राज्य जो है सिखों के अंडर में था। मराठा जो है, ऐसे मराठा भी शक्ति भी बहुत मजबूत होती चली आ रही थी। हैदराबाद मैसूर के अंडर में Haider Ali 1761 में था। तो उस समय का जो पूरा भारत है लगभग इस तरीके से था। तो 1761 में Haider Ali जो है वो मैसूर के एक स्वतंत्र शासक के रूप में बन गए थे। और ये बंगाल जो है वो भी मुगल प्रशासन जैसी उसकी थी, जैसी दीवानी वाली व्यवस्था थी वो सब बंगाल वैसे भी मानता था, अवध भी लगभग वैसे मानता था। जो नजराने थे वो केंद्रीय सत्ता को भेजता था। हैदराबाद जो है वो भी केंद्रीय सत्ता को नजराने वगैरह भेजा करते थे। और जो मैसूर है, मैसूर Haider Ali जो है वो भी जैसे केंद्र केंद्रीय सत्ता काम करती थी वैसे ही इनका भी व्यवस्था हुआ करता था। मराठा वगैरह जो बाजीराव पेशवा ये सब अपना अलग ही लड़ मर रहे थे। तो उस समय पूरी तरीके से भारत जो है अलग अलग हो, हो गया था। लेकिन अगर इनके प्रशासन की बात करें Haider Ali की, तो ये जैसे मुगलों की व्यवस्था थी वैसे ही था इनका भी। और ये धीरे धीरे Haider Ali अपने जो साम्राज्य है उसका विस्तार करते गए। बिदनूर एक स्थान है, बिदनूर पर कब्जा किया, सेदा पर कब्जा किया, ऐसे एक स्थान है सुदा सेदा कन्नड़, सुदा है, सेदा है, कन्नड़ एक स्थान है, मलयालम एक स्थान है। हालांकि कन्नड़ एक भाषा भी है, आ, मलयालम मलयालम भी एक भाषा है जो कि केरल में बोली जाती है। आ, तो मलयालम जहाँ पर बोली जाती है उस स्थान को बोलते हैं मालाबार। तो मालाबार पर भी आ, Haider Ali जो है आक्रमण करके पूरा जीत लिया, उसका पूरा यहाँ पे फैल गया, पूरा दूर दूर तक इसका साम्राज्य का विस्तार होता चला गया। और अंग्रेज थे यहाँ पे, मद्रास एक स्थान है, मद्रास में अंग्रेजों का कब्जा था ही, क्योंकि डुप्ले जो फ्रांसीसी सेनापति था उसको हरा करके मद्रास में अंग्रेजों की शक्ति जो है बढ़ी हुई थी दक्षिण भारत में। और रॉबर्ट क्लाइव थे, रॉबर्ट क्लाइव थे जो कि सन सत्रह सौ सत्तावन के बाद से कह लें, सत्रह सौ सत्तावन में उस समय ये यहाँ पे आ, एक तरीके से कर्नल थे। सत्रह सौ सत्तावन में कहाँ के, मद्रास के कर्नल हुआ करते थे रॉबर्ट क्लाइव, जो कि पहले एक क्लर्क के रूप में भारत में आए थे, लेकिन बाद में वो कर्नल बने। उसके बाद बाद में अगर देखा जाए तो सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ के बीच में इनको बंगाल का Governor General भी बना दिया गया था। तो रॉबर्ट क्लाइव जो है मद्रास में एक्टिव थे कब, सत्रह सौ सत्तावन के आसपास में। और सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ के बीच में भी ये बंगाल में बहुत ज़्यादा सक्रिय थे। जब ये बक्सर उक्सर का युद्ध जीत लिए थे तो सत्रह सौ पैंसठ में इनको पूरे बंगाल का जो उनका पूरा बंगाल अवध है उसका इनको बना दिया गया था Governor General. तो उस समय Governor General जो था वो सिर्फ बंगाल का ही हुआ करता था। बाद में भारत का Governor General होने लगा जब सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आया था। तो उसके बाद सत्रह सौ चौहत्तर में सबसे पहले जो Governor General भारत का बना उसका नाम है वॉरेन हेस्टिंग्स। और वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में ही दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, उसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे। तो मद्रास वो स्थान है जहाँ पर अंग्रेज थे, यहाँ पर एक लोग थे हैदराबाद में, यहाँ पर मैसूर में Haider Ali चल रहे थे। कब, सत्रह सौ इकसठ में आ गए थे। तो इनका जब विस्तार होता चला गया, इधर बिदनौर, सुदा, सेदा, मालाबार, कन्नड़, मलयालम, यहाँ सब जब विस्तार होता चला गया तो मद्रास में बैठे रॉबर्ट क्लाइव ये सब सोच रहे थे कि हम अपना माल कैसे विदेश में बेचें भेजेंगे। विदेश मतलब इधर जो यूरोप है, यूरोप में कैसे भेजेंगे, क्योंकि भेजने का तरीका क्या हो सकता है, यहाँ से यहीं ये जो समुद्र है पूरा अरब सागर यहीं से भेजेंगे। अरब सागर के पूरा पूरा जो है अरब सागर के पास जो है मैसूर का साम्राज्य हो गया है। Haider Ali बहुत योग्य था, कर्मठी था, कुशल था। सत्रह सौ साठ में वो हत्या हत्या करके सेनापति का वो स्वतंत्र शासक के रूप में अस्तित्व बना लिया था। तो Tipu Sultan पूरा जब उनका कब्जा था मालाबार इन सब इलाके में, तो ये मद्रास में बैठे अंग्रेज सोचते थे कि कैसे हम अपना सामान जो है यूरोप में भेजें। तो इसी कारण से इसी कारण से पहला आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ।
तो पहला आंग्ल मैसूर युद्ध इसी चरण में पढ़ते हैं, इधर पढ़ लें। अंग्रेजों और मैसूर के बीच में चार युद्ध हुए थे जिनको आंग्ल मैसूर युद्ध बोलते हैं, जिनमें से पहला होता है आंग्ल Mysuru War प्रथम, आंग्ल मैसूर के बीच में पहला युद्ध। दो पक्ष थे इसमें, युद्ध कभी भी दो पक्षों के बीच में होगा तो एक पक्ष जो है, एक पक्ष की तरफ अंग्रेज थे, ब्रिटिश थे, इन्हीं की तरफ से कर्नाटक को ये मिला लिए थे, ये अपनी तरफ अपने में मराठा को मिला लिए थे अंग्रेज, ये अपने में हैदराबाद को भी मिला लिए थे यानी कि निज़ाम को मिला लिए थे, और एक तरफ अकेले थे Haider Ali, एक तरफ अकेले Haider Ali थे। यानी आंग्ल मैसूर का पहला युद्ध एक तरफ ब्रिटिश, कर्नाटक, मराठा, निज़ाम और दूसरी तरफ Haider Ali, यानी एक तरफ चार चार पार्टी, एक तरफ अकेले पार्टी, अलायंस पार्टी थी पूरी। जैसे बीजेपी को हराने के लिए सारी अलायंस पार्टी 2014 में आई थी, वैसे Haider Ali को हराने के लिए पूरी अलायंस पार्टी बनी थी, ब्रिटिश, कर्नाटक, मराठा, निज़ाम। लेकिन Haider Ali क्या किए, बहुत कूटनीतिक था, बहुत दिमागी था। ये क्या किए, मराठा कहे बेटे तुमको हम बहुत सारा पैसा देंगे, धन देंगे, तुम इनकी मदद ना करो। ऐसे ही निज़ाम को ये कहे कि हम तुमको बहुत सारा क्षेत्र देंगे, तुम अंग्रेज़ों की मदद ना करो। तो ये दोनों मान भी गए। तो धन की लालच से मराठा और क्षेत्र की लालच से निज़ाम जो है मान गए और ब्रिटिश की सेना में शामिल नहीं हुए। तो लड़ा कौन कौन, ब्रिटिश और कर्नाटक, ये दोनों मिल करके Haider Ali के बीच में युद्ध लड़े। कब? तो ये युद्ध लड़े सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच में। सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ। किसके किसके बीच में हुआ? तो ब्रिटिश, कर्नाटक वर्सेस Haider Ali, इन दोनों के मध्य में युद्ध हुआ। और ध्यान रखना है कि इस समय भारत का कोई Governor General नहीं था, यानी कि किसी भी गवर्नर जनरलशिप के अंडर में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध नहीं हुआ था, क्योंकि उस समय जो Governor General हुआ करता था वो खाली बंगाल का हुआ करता था, यानी मैसूर के युद्ध में अंग्रेजों का भारत का Governor General नहीं हुआ करता था। तो इस समय Governor General कौन था? तो उत्तर में लिखेंगे कोई नहीं था Governor General. तो ये युद्ध हुआ इन दोनों के बीच में। तो इसमें क्या हुआ, युद्ध के समय क्या हुआ, Haider Ali कर्नाटक को जीत गए। कर्नाटक की राजधानी हुआ करती थी अर्काट, कर्नाटक की राजधानी थी अर्काट, बहुत महत्वपूर्ण शहर है। तो अर्काट पर Haider Ali ने कब्जा कर लिया, उसको जीत लिया। अब ब्रिटिश जो मद्रास में फुदक रहे थे, इनको भी इन्होंने हराया। उस समय जो कर्नल बेली नाम था, उनके जो सेनापतित्व के उसमें अंडर में ये युद्ध हो रहा था मद्रास की तरफ से।
तो, तो इस तरीके से ये युद्ध हुआ जिसमें Haider Ali जो है जीत गए, क्योंकि Haider Ali मद्रास पर भी अपना कब्जा बना लिए थे। मद्रास को जीत लिया, कर्नाटक को युद्ध जीत लिया, और कर्नाटक राजधानी अर्काट राजधानी पर कब्जा कर लिया, मतलब पूरा कब्जा हो गया है। तो कर्नाटक जीत लिए, मद्रास का पूरा तरीके से घेराव कर लिए, तो अंग्रेज जो हकबका गए, अंग्रेज अंग्रेज हकबकाए हकबकाए और इनके बीच में संधि हुई। संधि हुई कब? चार चार सत्रह सौ उनहत्तर को, चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मैसूर और जो अंग्रेज हैं उनके बीच में सत्रह सौ उनहत्तर को संधि हुई। इस संधि को बोलते हैं मद्रास की संधि, मद्रास की संधि। अब इसी के पहले अगर ध्यान दें तो सत्रह सौ चौंसठ में जो है बक्सर के युद्ध में अंग्रेज इतने पावरफुल हो गए थे, अपनी पहुंच जो है पूरे भारत में बता दिए कि अंग्रेज कितने ताकतवर हैं। उधर दक्षिण भारत में फ्रांसीसियों को हराए थे, उधर शुजाउद्दौला, सिराजुद्दौला, मीर कासिम, मीर जाफर सबको हरा चुके थे। उत्तर भारत में पूरी इनकी पहुंच एकदम मजबूत हो गई थी सत्रह सौ चौंसठ में। और वही सत्रह सौ उनहत्तर में अंग्रेज जब हारे तो एकदम से हक पका गए थे। उनकी जो स्थिति है इतनी बुरी हो गई थी, वो समझ गए कि मैसूर जो है बहुत ही मजबूत साम्राज्य है। तो मद्रास की संधि उनको करनी पड़ी, हाथ जोड़ के कहे भैया हमें जो है ये मद्रास की संधि हमें करनी है, क्योंकि अभी हम जीत नहीं सकते हैं। तो मद्रास संधि कर लिए, एक संधि समझौता कर लिए। संधि समझौता में दो बातें थीं। पहली बात तो ये थी कि जो प्रदेश जो अंग्रेज जीते हैं, जो प्रदेश मैसूर जीते हैं, Haider Ali जीते हैं, वो एक दूसरे को लौटा दें, यानी कि क्षेत्र जो है एक दूसरे को लौटा दें। ये पहली संधि की बातें थी। और दूसरी संधि की बात ये थी कि जब भी मैसूर के ऊपर कोई समस्या आएगी, कोई भी सिर उसके ऊपर उठाएगा, क्योंकि इधर हैदराबाद, इधर मद्रास, इधर कर्नाटक, ये सब जो थे एकदम प्रतिद्वंदी राज्य थे, वो मैसूर से बहुत घृणा करते थे कि मैसूर इतना सारा सुदा सीधा मालाबार, कन्नड़, यहाँ सब आक्रमण करते चला जा रहा है, मैसूर का साम्राज्य बड़ा होता चला जा रहा है। तो इनके प्रतिद्वंदी जो राज्य थे आसपास में बहुत ज़्यादा नफरत घृणा की दृष्टि से देखते थे। तो सत्रह सौ उनहत्तर में Haider Ali कहे कि संधि तो कर रहे हैं, संधि के संधि की एक बात ये है कि अगर कोई भी मेरे ऊपर कुछ भी करेगा, कोई भी आक्रमण करने का प्रयास करेगा, तो आपको मेरी मदद करनी पड़ेगी, सहयोग करना पड़ेगा, क्योंकि अंग्रेज़ों के पास आधुनिक शस्त्रागार ये सब और जो सैनिक हैं अच्छे अच्छे पश्चिमी वाले जो सीखे हुए थे, ट्रेंड सैनिक थे, वो सब थे, तो उनकी मदद कहे कि अगर कोई दिक्कत आएगी मैसूर के ऊपर तो मदद करना पड़ेगा मैसूर की आपको। तो ये दोनों संधि हो गई सत्रह सौ उनहत्तर में। तो यहाँ पर जा कर के आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ। कब? चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को जब संधि हो गई। इस संधि को बोलते हैं मद्रास की संधि, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में पूछ सकता है और मैचिंग करने के लिए भी एग्जाम में आता है कि पहली इस, उसके समय में कौन था, मद्रास की संधि कब हुई थी, तो चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर की हुई थी, उसमें क्या बातें थी। तो एक दूसरे का प्रदेश लौटा देना था और मैसूर के ऊपर कोई भी अगर दिक्कत आती तो उसको मदद करना था। लेकिन अब आंग्ल मैसूर के युद्ध में आंग्ल मैसूर के बीच में दूसरा युद्ध हुआ कब? दूसरा युद्ध हुआ 1780 से 1784 के बीच में आंग्ल मैसूर वॉर सेकंड हुआ, यानी कि आंग्ल मैसूर के युद्ध में दूसरा युद्ध हुआ 1780 से 84 के बीच में। ये क्यों हुआ, इसकी पृष्ठभूमि क्या थी? इसकी पृष्ठभूमि इसी में है कि सत्रह सौ उनहत्तर में जब संधि हो गई थी, उसी के बाद जो है 1771 में मराठा जो है वो मैसूर के ऊपर वॉर करने के उद्देश्य से, यानी लड़ाई करने के उद्देश्य से आक्रमण कर दिया। अब मैसूर को, ये मैसूर है, एम फॉर मैसूर, ये एम फॉर मराठा, तो मैसूर को मदद करनी चाहिए थी अंग्रेज़ों को, लेकिन अंग्रेज आए नहीं। अंग्रेज़ दरअसल बौखलाए हुए थे, उनको पूरे भारत पर कब्जा करना था अंग्रेज़ों को, वो बौखलाए हुए थे। जब मद्रास में वो हार गए, सब कुछ उनका घेराव हो गया मद्रास में, तो वो मजबूरी में आकर के तो संधि कर लिए थे, लेकिन जब मैसूर के ऊपर ये आक्रमण हुआ तो अंग्रेज जो है उससे मुकर गए कि मतलब मदद ही नहीं की है कुल मिलाकर के। तो ये धीरे धीरे पृष्ठभूमि बनी और ये जाकर के आगे आंग्ल अंग्रेजों और मैसूर के बीच में दूसरे जो युद्ध है, दूसरा युद्ध जो है उसकी पृष्ठभूमि तैयार कर दी थी 1780 में। और दूसरा युद्ध हुआ फिर 1780 से 84 के बीच में दूसरा युद्ध हुआ। इसमें कौन कौन थे, कौन कौन पार्टियां इसमें थी, उसको हम लिख लेते हैं कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन कौन सी पार्टियां थीं। तो अगर एक तरफ हम देखें, एक तरफ ब्रिटिश थे, ये कब सेकेंड आंग्ल मैसूर युद्ध हो रहा है, इसमें कौन कौन है? एक तरफ तो ब्रिटिश है, एक तरफ कर्नाटक है, एक तरफ निज़ाम है, एक तरफ मराठा है और दूसरी तरफ है Haider Ali. अब पिछले वाले आंग्ल मैसूर का जो पहला युद्ध था उसमें क्या था? पिछले वाले में भी समीकरण यही था, ब्रिटिश, कर्नाटक, मराठा, निज़ाम। लेकिन कर्नाटक जो है वो उसको अर्काट की अर्काट वाले युद्ध में Haider Ali हरा दिए थे। मराठा जो है उसको धन का लालच दे करके मराठा को अपने युद्ध से हटा दिए थे। निज़ाम जो है, हैदराबाद का निज़ाम जो है, उसको क्षेत्र का लालच दे करके उसको हटा दिए थे। तो अंग्रेज समझ गए कि इन लोगों की कमजोरी क्या है, अंग्रेज समझ गए कि इनकी कमजोरी क्या है। तो क्या किए, मराठा के साथ सत्रह सौ इक्यासी बयासी में एक संधि कर लिए। ये सत्रह सौ इक्यासी बयासी में अंग्रेजों ने, जो ब्रिटिश हैं, ब्रिटिश ने अंग्रेजों से संधि कर ली कि आप जो है शांति समझौता कर लिए, एक तरीके से संधि क्या कर ली, शांति समझौता कर लिए कि मराठा जो है अंग्रेजों से लड़ाई नहीं करेंगे।
तो सत्रह सौ इक्यासी बयासी में अंग्रेज़ों ने मराठा से समझौता कर लिया, शांति समझौता कर लिया कि आप मेरे ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे, मैं तुम्हारे ऊपर आक्रमण नहीं करूंगा। तो ये समझौता हो गया। तो इस वाले युद्ध में यानी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में मराठा उतरे नहीं मैदान में, बचे निज़ाम। निज़ाम को, निज़ाम की कमजोरी क्या थी? भूमि, उनको क्षेत्र चाहिए था, विस्तारवादी थे, प्रतिद्वंदी थे। तो पिछले वाले में कर्नाटक को ये जो ये निज़ाम है इसको क्षेत्र का लालच देकर के Haider Ali ने अपने मिला लिया था। इस बार अंग्रेज कहें कि आप मेरे में मिल जाओ, आपको हम गुंटूर जिला देंगे। दक्षिण भारत में एक जिला है गुंटूर, तो गुंटूर जिला देंगे। तो निज़ाम जो है अंग्रेज़ों की तरफ आ गए। कर्नाटक पहले भी अंग्रेज़ों की तरफ था, अब भी, भी अंग्रेज़ों की तरफ से, क्योंकि कर्नाटक जो है, हालांकि अर्काट जो है, अर्काट को पहले वाले युद्ध में, आंग्ल मैसूर युद्ध के पहले वाले युद्ध में अर्काट को Haider Ali ने जीत लिया था, लेकिन संधि में क्या था, एक दूसरे का प्रदेश जो है लौटा देना था। तो कर्नाटक फिर से स्वतंत्र हो गया, जैसे पहले था वैसे हो गया। तो जब स्वतंत्र हो गया तो दूसरे वाले में कर्नाटक फिर से युद्ध में भागी हुआ। तो दूसरे वाले युद्ध में देखा जाए तो एक तरफ ब्रिटिश कर्नाटक था और दूसरी तरफ Haider Ali थे, यानी समीकरण वही था। और फिर से युद्ध हुआ, घमासान युद्ध हुआ। कर्नाटक का जो अर्काट है, अर्काट की तरफ से लड़ रहे थे कर्नल बेली नाम के एक थे, कर्नल बेली लड़ रहे थे अर्काट की तरफ से। और जो ब्रिटिश सेना है उसकी तरफ से एक लोग लड़ रहे थे मद्रास की तरफ से। तो ये युद्ध में जो है कर्नाटक में अंग्रेजों, अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व कर रहे थे उनका नाम था कर्नल बेली, कर्नल बेली। लेकिन कर्नाटक को फिर से Haider Ali ने जीत लिया, कर्नाटक को फिर से जीत लिया। और मद्रास जो है, मद्रास पे भी दौड़ दौड़ते गए, वहाँ पर भी आक्रमण करने के लिए कि मद्रास को भी जीत लिया जाए। तो मद्रास में एक जो ब्रिटिश सैनिक था उसका नाम था आयरकूट, आयरकूट। और आयरकूट ने एक युद्ध लड़ा जिसको बोलते हैं, आयरकूट ने एक युद्ध लड़ा था जिसमें एक तरीके से Haider Ali जो है वो हार गए थे। इसको बोलते हैं पोर्टो नोवो का युद्ध होता है। आयरकूट जो कि एक ब्रिटिश सैनिक था, ब्रिटिश सैनिक था, ब्रिटिश कमांडर था, इसने पोर्टो नोवो का युद्ध लड़ा। कब? सत्रह सौ, वही सत्रह सौ इससे शुरू हुआ था दूसरा वाला सत्रह सौ अस्सी चौरासी में, तो सत्रह सौ इक्यासी में ही पोर्टो नोवो का युद्ध हुआ था। पोर्टो नोवो के युद्ध में आयरकूट जो है ब्रिटिश सैनिक था, इसने Haider Ali को बुरी तरीके से हराया, Haider Ali को बुरी तरीके से हराया। इसमें पोर्टो नोवो में एक तरीके से आयरकूट की जीत हुई थी और Haider Ali की हार हुई थी। इसमें बहुत कमज़ोर हो गया Haider Ali. और बाद में जा कर के अगले साल 6 दिसंबर सत्रह सौ बयासी में इसकी मृत्यु हो गई। किसकी? Haider Ali की मृत्यु हो गई। तो फिर से एक बार पूरा दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध रिकॉल कर लें। इसमें एक तरफ ब्रिटिश, कर्नाटक, निज़ाम, मराठा थे, लेकिन सत्रह सौ इक्यासी बयासी में मराठा को एक शांति समझौता करके अंग्रेज अपने पक्ष में मिला लिए थे, तो ये मैदान में ही नहीं उतरे। निज़ाम की बात थी तो निज़ाम को गुंटूर जिला का लालच दे करके निज़ाम को भी अपने पक्ष में मिला लिए थे। कर्नाटक की बात थी तो कर्नाटक में युद्ध का नेतृत्व कर्नल बेली ने संभाला और कर्नाटक को बचाए रखा था। और फिर मद्रास पहुंचे। अब मद्रास पहुंचने के बाद बचाए क्या रखा था, कर्नाटक को जीत लिया था Haider Ali ने, कर्नाटक को जीत लिया था। और फिर ये मद्रास पहुंचे। मद्रास में आयरकूट था जो कि ब्रिटिश सेना का नेतृत्व कर रहा था, उसने पोर्टो नोवो वाले युद्ध में बुरी तरीके से Haider Ali को हराया, जिसके कारण उसका अगले साल 6 दिसंबर सत्रह सौ बयासी में इसकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पर जा कर के ये जो दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध है वो समाप्त होता है। और जब ये 6 दिसंबर सत्रह सौ बयासी को इसकी मृत्यु हो गई, किसकी? Haider Ali की मृत्यु हो गई। तो Haider Ali का बेटा कौन था? उसका बेटा नाम था Tipu Sultan.
जी सर।
Tipu Sultan फिर आ गया अपने रौद्र रूप में। और थॉमस मोनरो करके एक लोग हैं, उन्होंने Tipu Sultan को एक तरीके से परेशान आत्मा कह करके उसको पुकारा था। तो ये भी एक क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जामिनेशन में कि थॉमस टीपू को एक तरीके से टीपू को अशांत राजा के रूप में किसने कहा था? थॉमस मुनरो, थॉमस मुनरो ने कहा था।
सर थॉमस
और थॉमस मुनरो बता दें कि थॉमस मुनरो जो है वो हेक्टर मुनरो नहीं है, क्योंकि हेक्टर मुनरो सत्रह सौ चौंसठ वाले युद्ध में जो युद्ध हुआ था वो हेक्टर मुनरो थे। थॉमस मुनरो कोई दूसरा था जो कि विदेशी पर्यवेक्षक था एक टाइप का।
जी सर।
तो वो अंग्रेजों के बारे में जब देखा तब उसने अशांत राजा के रूप में इसको बताया कि बड़ा अशांत है, बड़ा चिल्लपों करता है आसपास के क्षेत्र में। और Haider Ali की पर्सनालिटी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क भी लगते हैं कि वो धर्मनिरपेक्ष था, Secularism सेक्युलर था कि नहीं था, तो उसके ऊपर भी डिस्कस थोड़ा सा करेंगे अभी कि सेक्युलर था कि नहीं था। खैर 6 दिसंबर सत्रह सौ बयासी को Haider Ali की मृत्यु हो गई, तो उसके स्थान पर उसका बेटा आ गया Tipu Sultan. Tipu Sultan सत्रह सौ बयासी से लेकर के सत्रह सौ निन्यानवे तक ये मुगल जो मैसूर साम्राज्य है उसको चलाया, बहुत अच्छे तरीके से चलाया। और इसमें जो क्वेश्चन बन सकता है एक तो ये कि Haider Ali की मृत्यु कब हुई थी, तो जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसमें हुई थी। और ये बन सकता है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय में कौन Governor General था। तो Governor General वाला थोड़ा सा हम बता दें एक बार कि सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक रॉबर्ट क्लाइव जो है वो बंगाल का Governor General था। बंगाल का Governor General, बंगाल का Governor General था, ये भारत का Governor General नहीं था, केवल बंगाल का था। फिर सत्रह सौ साठ से बासठ तक, या कहें कि सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ तक ये फिर से बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया, बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया फिर से। और इसके बाद वॉरेन हेस्टिंग्स बना गवर्नर जनरल, वो 1772 से 74 तक बंगाल का गवर्नर जनरल बना। कौन? Warren Hastings. Warren Hastings. तो इसमें क्वेश्चन बन सकता है कि बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? पहला तो रॉबर्ट क्लाइव था, और बंगाल का जो सत्रह सौ चौहत्तर है ये सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर, तो बंगाल का आखिरी गवर्नर जनरल कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग्स था, जो कि सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर के बीच में था। उसके बाद सत्रह सौ तिहत्तर में क्या था, एक एक्ट आया था जिसको बोलते हैं रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट यानी कि भारत में रेगुलेशन कैसे होगा, रेगुलेटिंग कैसे होगी, तो ब्रिटिश संसद ने कानून पारित किया था जिसका नाम था रेगुलेटिंग एक्ट। ब्रिटिश संसद ने कहा कि अब भारत में अंग्रेजों का बहुत ज़्यादा कब्जा हो गया, बहुत बढ़िया कब्जा कर रहे हैं, बहुत लूटपाट मचा रहे हैं इधर उधर। तो सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट लेकर के आए। इसमें एक प्रावधान ये था कि अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल है वो भारत का गवर्नर जनरल कहलाएगा, यानी the governor general of Bengal will be called as the governor general of whole India, that will also called as a British India. तो उस समय सत्रह सौ चौहत्तर में जब इनका कार्यकाल पूर्ण हुआ बंगाल के गवर्नर जनरल के हैसियत से वॉरेन हेस्टिंग्स का, तो तुरंत ही सत्रह सौ चौहत्तर में ही इनको तुरंत जो है भारत का गवर्नर जनरल भी बना दिया गया, और ये सत्रह सौ पचासी तक, ग्यारह साल तक इंडिया के गवर्नर जनरल हैं। ये टर्म याद रखना है। अभी तक बंगाल बंगाल चलता था, लेकिन ये रेगुलेटिंग एक्ट आने के बाद सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी तक ये गवर्नर जनरल कौन बने? वॉरेन हेस्टिंग्स बने, वॉरेन हेस्टिंग्स। तो क्वेश्चन ये अगर पूछें कि भारत भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो वॉरेन हेस्टिंग्स का सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी तक था। उसके बाद सन सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक, यानी लगभग लगभग इधर चार तीन सात सात सालों तक एक गवर्नर जनरल बना, भारत का ही गवर्नर जनरल बना, उसका नाम था लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस ये भारत का गवर्नर जनरल बना सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे के बीच में। इसी लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में ये दूसरा वाला, ये पहला वाला तो था ए, किसी उसके समय में कोई भी गवर्नर जनरल नहीं था, क्योंकि पहली वाली युद्ध जो थे वो सत्रह सौ सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उन्यासी के बीच में हुई थी। उस समय भारत का कोई गवर्नर जनरल नहीं था। दूसरा वाला युद्ध अस्सी से चौरासी के बीच में थी, तो सत्रह सौ तिहत्तर में ही भारत का गवर्नर जनरल वाला पद आ गया था तो जो दूसरा युद्ध है 80 से 84, उसके समय में वॉरेन हेस्टिंग्स, यानी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में भारत का Governor General कौन था? तो वो वॉरेन हेस्टिंग्स था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जब होता है, जो कि 1790 से 92 के बीच में हुआ, तो उस समय भारत का Governor General लॉर्ड कॉर्नवालिस था। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में एक, एक चीज़ और जान लीजिए, इसने अस्थायी बंदोबस्त नाम का एक कानून लाया था, अस्थायी बंदोबस्त। तो अस्थायी बंदोबस्त कौन लाया था? तो अस्थायी बंदोबस्त लाए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। इसमें क्या था कि जो भी जो भी भू राजस्व होगा, जो भी भूमि से उत्पादन होगा, यानी कि लैंड रेवेन्यू जो कलेक्ट की जाएगी, लैंड रेवेन्यू, उसके बारे में कहा कि इसका 90% जो कलेक्शन है वो ब्रिटिश इंडिया गवर्नमेंट जो है उसको दिया जाएगा और 10% हिस्सा जो है वो फार्मर्स अपने पास रखें। यानी लैंड रेवेन्यू का 90% हिस्सा ब्रिटिश इंडिया के गवर्नर गवर्नर को देना था, गवर्नमेंट को देना था, और 10% हिस्सा ही फार्मर अपने पास रखें। यानी कि 9/10 हिस्सा अपने उपज का जो है अंग्रेज़ों को देना पड़ता था उस समय जब यह अस्थायी बंदोबस्त बंदोबस्त लाया था लॉर्ड कॉर्नवालिस, और 10% हिस्सा ही फार्मर अपने पास रख सकते थे। इसके बारे में एक बात और जान ले कि नागरिक सेवा जो है, भारत में नागरिक सेवा लाने का श्रेय किसके जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को नागरिक सेवा लाने का श्रेय जाता है। तो ये इनके बारे में दो चीज़ ध्यान रखना है। उसके बाद 1793 से 1798 के बीच में भारत का Governor General कौन बना? तो सर जॉन शोर करके एक नाम है, sir John Shore. Sir John Shore, ये शेर नहीं है, शोर है। सर जॉन शोर 1793 से 98 के बीच में भारत के Governor General रहे और इन्होंने एक नीति अपनाई जिसको बोलते हैं अहस्तक्षेप की नीति। अहस्तक्षेप की नीति यानी कि भारत के राज्य साम्राज्य आपस में क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उसके बीच में हस्तक्षेप नहीं करना है, बस सिंपल से अपना काम धाम करना है। अहस्तक्षेप की नीति इन्होंने अपनाई थी 1793 से 98 के बीच में सर जॉन शोर ने, जो कि भारत के Governor General थे लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद। इसके बाद 1798 से 1805 तक लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली जो हैं ये भारत के Governor General बने और लॉर्ड वेलेजली के समय में ही आंग्ल मैसूर युद्ध का जो चौथा युद्ध है, जो आखिरी युद्ध है 1799 में जो आंग्ल मैसूर का चौथा युद्ध हुआ Tipu Sultan और अंग्रेजों के बीच में, उस समय भारत का Governor General लॉर्ड वेलेजली था। तो ये कुछ बातें जो कन्फ्यूजन ना हो, ये एक लाइन से लिखी हुई हैं, फिर से रिवीजन कर लें। 1757 से 60 तक रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का Governor General, 1765 से 67 बंगाल का Governor General Robert Robert Clive फिर से, सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स। सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आया, ब्रिटिश संसद ने पास किया। तो उसके बाद उस कानून के हिसाब से अब भारत का गवर्नर जनरल कहलाएगा। तो सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी तक भारत का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स बना। फिर सत्रह सौ छियासी से तिरानबे लॉर्ड कॉर्नवालिस दूसरा गवर्नर जनरल बना भारत का। इसने अस्थायी बंदोबस्त लाया था जिसमें नब्बे परसेंट उपज जो है वो अंग्रेजों को देना था, दस परसेंट किसान अपने पास रखें। नागरिक सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है भारत में। और तिरानबे से अट्ठानबे बीच में सर जॉन शोर भारत के गवर्नर जनरल थे, इन्होंने हस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। सत्रह सौ अट्ठानबे से अठारह सौ पाँच तक लॉर्ड वेलेजली थे भारत के गवर्नर जनरल। और इसी के समय में सत्रह सौ निन्यानवे में जो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध है वो हुआ था। और इसने एक नीति लाई थी जिसको बोलते हैं सहायक संधि नीति। और सहायक संधि नीति Tipu Sultan के ऊपर थोपना चाहते थे, इसी वजह से सत्रह सौ निन्यानवे में चौथा युद्ध हुआ था जिसमें Tipu Sultan हार गए थे। खैर थोड़ा सा पहले Tipu Sultan के बारे में जानेंगे, उसके बाद तीसरा युद्ध कैसे हुआ, चौथा युद्ध कैसे हुआ, उसके बारे में थोड़ा सा अध्ययन करेंगे। ये गवर्नर जनरलशिप के बारे में थोड़ी सी बातें थी। Tipu Sultan जो है वो Haider Ali का बेटा था। छः दिसंबर सत्रह सौ बयासी में जब Haider Ali की मृत्यु हो गई थी तो Tipu Sultan मैसूर का राजा बन गया था। ये एक तरीके से धर्मनिरपेक्ष की नीति का पालन करता था। जब कांग्रेस और जब बीजेपी के बीच में थोड़ा सा मतभेद इस बात का होता है, राजनीतिक मतभेद होता है, तो कांग्रेस कहती है नहीं ये तो बड़ा अच्छा राजा था, तो बीजेपी कहती है नहीं ये तो बड़ा चिरकुट राजा था, ये तो मतलब हिंदुओं का हिंदुओं का विनाश करता था, हिंदुओं को मारता था, इसके जो इसका जो तलवार है इसके तलवार में लिखा होता होता था काफिरों को मारो। और काफिर आमतौर पर भारत में काफिर माना जाता है, जो हिंदू हैं वो काफिर हैं, और जो कुरान इस्लाम इन सब में है उसमें काफिर का मतलब ये बताया गया है कि जो इस्लाम का पालन न करे वो काफिर होता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जैसे हिंदू हैं वो इस्लाम का पालन नहीं करते हैं, मतलब कि हिंदू काफिर हो गए। तो अपनी अपनी तरफ से परिभाषा गढ़ दी जाती है। काफिर मतलब वो क्षेत्र के हिसाब से, परिप्रेक्ष्य के हिसाब से, संदर्भ के हिसाब से, रेफरेंस के हिसाब से बदलता रहता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि उसके तलवार में लिखा होता था कि काफिर हैं, हिंदू काफिर हैं और काफिरों को मारो। जबकि Tipu Sultan जो है, जैसा कि थोड़ा बहुत मुझे ज्ञान है, उसमें पुस्तकों में विभिन्न स्रोतों से पढ़ने को मिलता है कि Tipu Sultan जो है वो हिंदू को भी मारता था, मुस्लिम को भी मारता था। जो लोग अंग्रेज़ों की मदद करते थे उसको वो मारता था। यानी कि जो भूमि का कानून नहीं मानेगा, जो लैंड लुसाई वाला जो कॉन्सेप्ट होता है उसको नहीं मानेगा, तो उसको सज़ा दी जानी चाहिए। अब उस समय सज़ा थोड़ी सी कठोर हुआ करती थी, बहुत कठोर हुआ करती थी, भाई गला काट देंगे वो कठोर सज़ा है। भूमि का कानून अगर नहीं मानेंगे तो उसको ये सज़ा देता था, वो चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो।
अब मान लीजिए दस लोग हैं, दस लोग जो है भूमि का कानून नहीं मान रहे हैं, और दस लोगों में सात हिंदू हैं और तीन मुस्लिम हैं। ये क्या करता है, दस के दसों सज़ा देगा। ऐसा नहीं है कि सात हिंदू हैं तीन मुस्लिम हैं तो भैया एक काम करो सिर्फ तीन हिंदू को ही सज़ा देंगे, और क्योंकि तीन मुस्लिम हैं, मतलब तीन मुस्लिम को मारेंगे इसलिए तीन हिंदू को मारेंगे, बस चार हिंदू छोड़ दो। ये ये तो कोई न्याय का सिद्धांत नहीं है, है ना। जैसे दस लोग दोषी हैं, दस लोगों में सात हिंदू थे, तीन मुस्लिम थे। अब कहने लगे कि तीन मुस्लिम दोषी हैं, तीन मुस्लिम को तो मार दो, क्योंकि तीन मुस्लिम हैं इसलिए तीन ही हिंदू को मारेंगे, क्योंकि सात हिंदू को मारेंगे तो ये तो न्याय का सिद्धांत गलत हो जाएगा, तो ये तो अन्याय हो जाएगा। न्याय तो यही है कि दस के दसों को मारो अगर मार रहे हो तो, और छोड़ रहे हो तो सबके सबको छोड़ो। अब उस समय क्या था, Tipu Sultan के समय में मैसूर में हिंदुओं की संख्या ज़्यादा थी, मुस्लिमों की संख्या अपेक्षाकृत कम थी, तो इसलिए जो ज़्यादा लोग अंग्रेजों की सहायता करेंगे उसको उसको मारता था। तो अपने आप में ही ये धर्मनिरपेक्षता की नीति एक न्याय का ही सिद्धांत है। अब तरीका भले थोड़ा सा कठोर हो सकता है कि वो गला काट दे, उसको बहुत बेरहमी से मार दे, तरीका भले गलत हो, लेकिन न्याय के सिद्धांत पे तो Tipu Sultan एकदम खरा उतरा है, इसको देखा जा सकता है। कुछ लोग कहते हैं कि कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक में, जैसा कि एक जी हिंदुस्तान करके चैनल है, उसने बताया कि कक्षा आठ की पुस्तक में Tipu Sultan को बहुत महान दिखाया गया है। अगर महान दिखाया जाएगा Tipu Sultan को तो बच्चे उसको देखेंगे, पढ़ेंगे, तो Tipu Sultan को अपना आदर्श मानेंगे, Tipu Sultan बड़ा अच्छा है, Tipu Sultan जैसा करता है वैसा करो। Tipu Sultan अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको मानना चाहिए, Tipu Sultan अच्छा काम नहीं कर रहा तो उसको नहीं मानना चाहिए। Tipu Sultan अगर सबके सभी को सज़ा दे रहा है तो ये अच्छी बात है, Tipu Sultan ज़्यादा कठोर तरीके से दंड दे रहा है तो ये गलत बात है। तो हम Tipu Sultan सीख सकते हैं कि न्याय दिया जाना चाहिए, गलती सभी कर रहे हैं तो सभी को सज़ा दो, लेकिन उनसे ये चीज़ नहीं सीखा जा सकता कि इतनी कठोर तरीके से दंड दो, दंड को थोड़ा सा कम किया जा सकता है। तो Tipu Sultan को अपना आदर्श मानने में क्या हर्ज है? अगर उसका कोई चीज़ गलत है तो उसको नहीं माने, जो चीज़ अच्छी है उसको माने। लेकिन बीजेपी, कांग्रेस, इन सब के बीच में जब घमासान होता है तो ये जब कांग्रेस होती है वो पूरी तरीके से Tipu Sultan का समर्थन करती है, जो बीजेपी होती है वो पूरी तरीके से Tipu Sultan को बायकॉट करती है। तो हम लोग विद्यार्थी हैं, पढ़ने लिखने वाले हैं, तो हमको ये चाहिए कि मध्यम रास्ता अपनाएं, जो अरस्तु ने दिया था मध्यम रास्ता, जो उसके पहले गौतम बुद्ध ने दिया था मध्यम मार्ग, उसको अपनाएं। हर व्यक्ति से जो अच्छी बातें हैं उसको सीखें, जो बुरी बातें हैं उसको बायकॉट कर दें। और दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो पूरी तरीके से अच्छा है, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो पूरी तरीके से गलत है। सबके अंदर में कुछ ना कुछ अच्छाई और बुराई होती है, तो सभी व्यक्ति से उसकी अच्छाइयाँ सीख लें और उसकी जो बुरी बातें हैं उसको बाइकआउट कर दें। तो खैर, Tipu Sultan धर्मनिरपेक्ष था, इसके लिए एक दो प्रमाण दिया जा सकता है। वो ये कि सत्रह सौ इक्यानवे में मराठा मराठा सब लोग खूब मराठा जय मराठा जय करते हैं, लेकिन सत्रह सौ इक्यानवे में यही मराठा जो थे श्रृंगेरी मंदिर है, श्रृंगेरी मंदिर, मैसूर में श्रृंगेरी टेम्पल है। इस श्रृंगेरी टेम्पल को मराठाओं ने अस्त व्यस्त कर दिया था, उसको क्षति पहुंचा दी थी। लेकिन Tipu Sultan जो है इस श्रृंगेरी मंदिर को दान देता था। उसकी जो जो जिस माता की टेम्पल थी, श्रृंगेरी माता की जो टेम्पल थी, उसको उन्होंने दान दिया। उसकी प्रतिमा को तोड़ फोड़ दिया था मराठाओं ने, तो Tipu Sultan ने उसकी प्रतिमा को बनवाया। ऐसे ही ए, एक मंदिर और है जो कि Tipu Sultan के जो महल था, जो श्रीरंगपट्टम Tipu Sultan की राजधानी थी श्रीरंगपट्टम, तो उसके महल से थोड़ी दूर सौ गज की दूरी पर एक मंदिर था। उस मंदिर को भी वो दान करता था बार, क्योंकि उसके जो मंदिर है महल के आसपास में हिंदू लोग भी रहते थे, तो उनको भी वो दान करता था। रंगनाथ का मंदिर बोलते हैं, रंगनाथ टेम्पल। तो रंगनाथ टेम्पल उसके महल से मात्र सौ गज की दूरी पर था, लेकिन इसको तो Tipu Sultan ने कभी क्षति नहीं पहुंचाई। जबकि मराठाओं ने सत्रह सौ इक्यानवे श्रृंगेरी मंदिर को क्षति पहुंचाई तो इसने उसको दान भी किया। ऐसे अनेक संदर्भ आते हैं, प्रसंग आते हैं जिसमें Tipu Sultan ने हिंदुओं की मदद की, हिंदू टेम्पलों की मदद की। और ये रंगनाथ मंदिर उसके पास में ही था, चाहता तोड़वा देता, शक्तिशाली था, तोड़वा देता, लेकिन नहीं तोड़वाया। विपक्षियों का ये मानना है कि Tipu Sultan ने ऐसा इसलिए किया ताकि वो अपना अंतर्राष्ट्रीय संबंध अच्छे तरीके से बना सकें। अब कारण कुछ भी रहे हों, अंतर्राष्ट्रीय संबंध बनाने के लिए किया हो, कारण कुछ भी हो, लेकिन कार्य तो उसका अच्छा था। अब कारण हम बता करके उसके अच्छे कार्य को गलत काट दें तो ये तो बुरी बात है, चाहे कोई भी पार्टी कोई भी व्यक्ति हो, अगर कारण के कारण उसके कार्य को गलत कर दें तो ये मतलब चूतिया कहा जाएगा थोड़ा बहुत। तो श्रृंगेरी टेम्पल ये सब इस सबको देखते हुए हम कह सकते हैं कि Tipu Sultan धर्मनिरपेक्ष था, लेकिन हमको ये भी मानना चाहिए कि थोड़ा सा, क्योंकि जो विदेशी पर्यवेक्षक थे जैसे कि मुनरो वगैरह, थॉमस मुनरो, उन्होंने भी अशांत आत्मा के रूप में उसको परिभाषित किया। तो ऐसा देखा जा सकता है कि वो थोड़ा सा क्रूर भले हो, तो उसकी क्रूरता की वजह से हम भी उसका विरोध करते हैं, लेकिन जो उसकी अच्छी बातें हैं उसके लिए उसका समर्थन करते हैं। यानी कि अंध विरोध अंध समर्थन नहीं करेंगे। जो अच्छी बातें हैं उसके लिए समर्थन, जो बुरी बातें हैं उसके लिए विरोध। चाहे Tipu Sultan हो, चाहे नरेंद्र मोदी हो, चाहे पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, जो अच्छी बातें उसको मानेंगे, जो बुरी बातें उसको नहीं मानेंगे। खैर, ये धर्मनिरपेक्षता वाली बात है। अगर Tipu Sultan के समय में देखा जाए तो फार्मर्स कैसे थे, तो राज्य तो जो था स्टेट, स्टेट और फार्मर के बीच में एक बीच में मध्यस्थता करने वाले होते थे जिनको बोलते हैं जमींदार। तो जमींदारों को इसने जो है हटा दिया, यानी अब फार्मर से सीधा रिलेशन स्टेट का हो गया।
Tipu Sultan ने फार्मर और स्टेट के बीच में सीधा संबंध बनाया। इसके बीच में जो जमींदार वगैरह होते थे, जमींदार को इन्होंने हटा दिया। लेकिन एक चीज़ ये था कि जो राजस्व था, जो भूमि से राजस्व इकट्ठा करते थे, वो एक तिहाई लेते थे, यानी अपनी कुल उपज का एक तिहाई वो उपज लेते थे। और एक तिहाई लगभग उस समय भारत के सभी क्षेत्रों में एक तिहाई उपज ही लिया जाता था लैंड रेवेन्यू के तौर पर, तो ये भी एक तिहाई ही लेता था। लेकिन ये है कि जमींदारी प्रथा जो है उसको समाप्त कर दिया था। ये इसके बारे में कुछ बुरी कह लें, अच्छी कह लें, या अपने राजस्व को बढ़ाने के लिए एक काम कह लें। और ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो है, इंटरनेशनल रिलेशंस, उसको भी बढ़ाने का प्रयास किया। जैसे एक स्थान है कुस्तुनतुनिया, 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 रूस, चीन, फ्रांस, इन सबसे वो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बढ़ाने का प्रयास किया। और 1785 में ये वाला जो क्षेत्र है मालाबार, मालाबार क्षेत्र से अंग्रेज जो है व्यापार करते थे, काली मिर्च का और चंदन की लकड़ी का, इन सब का व्यापार करते थे। तो 1785 में जो है इसने इस पर रोक लगा दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट घटना है। 1785 में Tipu Sultan ने चंदन की लकड़ी, काली मिर्च, इन सब के जो अंग्रेजी अंग्रेज लोग निर्यात करते थे, उस निर्यात को उन्होंने रोक लगा दिया। तो ये कुछ ऐसे चीज़ थे जिसके कारण से अंग्रेज बहुत ज़्यादा क्रुद्ध हुए, बहुत ज़्यादा आक्रोशित हुए, और इसके कारण से तीसरा युद्ध हुआ, आंग्ल मैसूर का तीसरा युद्ध। इधर बता दें तो आंग्ल मैसूर के बीच में तीसरा युद्ध हुआ। तीसरे युद्ध के क्या कारण परिणाम थे वो भी देख लें। यानी Anglo Mysore war third, it happened in 1792, 1792, यानी 1790 से 1792 के बीच में आंग्ल मैसूर के बीच में तीसरा युद्ध हुआ। तीसरा युद्ध किसके बीच में हुआ? तो Tipu Sultan और अंग्रेजों के बीच में हुआ। उस समय Governor General कौन था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, जो कि 1786 से तिरानवे के बीच में बना था। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय में भारत का Governor General था। इसमें क्या था कि त्रावणकोर के जो राजा थे, यहाँ दक्षिण भारत में केरल में ही एक स्थान है त्रावणकोर, जो कि शिक्षा आदि के मामले में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो त्रावणकोर त्रावणकोर के जो राजा थे वो इधरी इलाके में तटीय क्षेत्र के कुछ भाग को वो अपना मानते थे। कोचीन जो है, कोचीन रियासत यहाँ पर हुआ करते थे, कोचीन रियासत।
तो त्रावणकोर के जो राजा थे वो कोचीन रियासत को, या ये कहें कि जो मैसूर के जो Tipu Sultan हैं, Tipu Sultan कोचीन रियासत को अपने अंडर में ही मानता था, क्योंकि वो जान रहा था कि उसके पापा जो हैं मालाबार तक पूरा कब्जा किए हैं, तो पापा ने पूरा कब्जा किया था उनके Haider Ali पिताजी ने, तो वो मानते थे कि कोचीन जो है वो मैसूर के रियासत, मैसूर रियासत के अंडर में ही आता है। लेकिन त्रावणकोर के राजा जो थे वो कोचीन के कुछ क्षेत्र को, क्रागानूर करके एक दो क्षेत्र हैं, इसको डच लोग थे यहाँ पर, डच की कंपनियाँ उस समय थी ही, डच लोग आए ही थे, यूरोपीय कंपनियों को भारत में आगमन वाले में पड़े थे, डच लोग का यहाँ पे कुछ कंपनियाँ वगैरह थी, अपना व्यापारिक कोठियाँ वगैरह थी। तो कोचीन जो यहाँ के राजा थे त्रावणकोर के, त्रावणकोर के राजा सोचे कि डच लोगों से कुछ क्रागानूर और एक दो स्थान थे, उन स्थान को खरीद लिया जाए। आ? तंजनौर, क्रागानूर ऐसे स्थान थे जिनको त्रावणकोर के राजा सोचे कि डच लोगों से खरीद लिया जाए, मोल ले लिया जाए। तो इस पे मैसूर के जो Tipu Sultan है क्रुद्ध हो गए, कहे कि ये तो मालाबार वाला इलाका है, ये सारा पापा ने जीता है, तो ये सब तो हमारा का क्षेत्र हुआ, यानी उसकी जो सॉवरेनिटी है, संप्रभुता है, उस पर खतरा जब उसको दिखने लगा, तब त्रावणकोर के बीच में और मैसूर के बीच में थोड़ा सा उठापटक होने लगी। तो अंग्रेज जो थे, यही था फूट डालो राज करो वाली, एक लोगों की तरफ से मदद करते थे और दूसरे को दबाने का प्रयास करते थे। तो इसमें भी उन्होंने यही किया कि जो त्रावणकोर के राजा थे उनकी मदद की अंग्रेजों ने। तो एक तरफ हो गए ब्रिटिश, एक तरफ हो गए त्रावणकोर वगैरह, और दूसरी तरफ हो गए Tipu Sultan. इन दोनों के बीच में युद्ध जो है अवश्यंभावी हो गया। अब क्या हुआ, इधर ही दक्षिण भारत में ही देखा जाए तो एक स्थान है वेल्लोर, वेल्लोर से निकले मद्रास के पास से वेल्लोर से निकले, फिर अंबूर पहुँचे, वेल्लोर, अंबूर, अंबूर से फिर बंगलोर पहुँचे। ये थोड़ा सा नक्शा हम इधर देख लें थोड़ा सा। मान लो कि ये मद्रास है, मद्रास से अंग्रेज अंग्रेज निकले वेल्लोर में, फिर निकले बेल्लोर में, फिर निकले बंगलौर में। तो बंगलौर बंगलौर को अंग्रेजों ने जीत लिया। बंगलौर के जीतने के बाद ये पहुँचे कोयम्बटूर में, समुद्र किनारे कोयम्बटूर पहुँचे। कोयम्बटूर को भी इन्होंने जीता, लेकिन कुछ समय के बाद कोयम्बटूर को अपने हाथ से गंवा दिया। जब कोयम्बटूर को अपने हाथ से गंवा दिया तो तृतीय वाले में देखें तो ब्रिटिश थे, त्रावणकोर के राजा वगैरह थे, निज़ाम भी थे, और इसके अलावा मराठा भी इनके साथ में थे।
तीसरे वाले में अगर समीकरण देखें तो निज़ाम इनके साथ हो गए थे, चौथे वाले में भी निज़ाम इनके साथ थे, ठीक है। और पहले वाले में निज़ाम जो थे वो उनके साथ मिल गए थे, Haider Ali के साथ मिल गए थे। और दूसरे वाले में कर्नाटक जो था ब्रिटिश की तरफ से था, पहले वाले में भी कर्नाटक जो है ब्रिटिश की तरफ से था, तीसरे वाले में भी कर्नाटक एक तरीके से ब्रिटिश के साथ ही था। रह गए निज़ाम। निज़ाम पहले वाले में Haider Ali ने कह दिया था कि आपको कुछ इलाका देंगे, तो निज़ाम को अलग कर दिए थे। दूसरे वाले में गुंटूर ने गुंटूर का इलाका देने के वायदे से निज़ाम जो है अंग्रेज़ों की तरफ मिल गए थे। लेकिन तीसरे वाले में निज़ाम जो है अंग्रेज़ों की तरफ से ही मिले रहे, यानी एक बार गुंटूर वाला लालच दे दिए, दोबारा Haider Ali या Tipu Sultan की नीति नहीं रही कि होगी कि कुछ क्षेत्र का लालच देकर के मिलाया जाए, तो लालच नहीं दिया गया, Tipu Sultan ने लालच नहीं दिया, तो सब के सब अंग्रेज की तरफ थे। अब यही कमजोरी रही होगी, यही दिक्कत रही होगी कि रणनीतिक जो कूटनीति है, कूटनीति का फ़ायदा, कूटनीति का प्रयोग Tipu Sultan ने नहीं किया, क्योंकि उनके पापा ने मराठा को अलग कर लिया था पैसा दे करके, निज़ाम को अलग कर लिया था कुछ क्षेत्र का लालच दे करके, कर्नाटक को खुद ही मार मार के जीत लिया था। तो पहली युद्ध हुई थी, इसको बोलते हैं मद्रास की संधि, सत्रह सौ सेवनटीन सिक्सटी नाइन में। दूसरा वाला जब युद्ध हुआ आंग्ल मैसूर में, तो अंग्रेज जो है Haider Ali से सीख चुके थे, तो निज़ाम को अपने मिला लिए, मराठा को अपने मिला लिए, और कर्नाटक जो है कर्नाटक को भी जीत लिया था कर्नल बेली से लड़ाई करके, कर्नाटक वाला काट वाला इलाका भी Haider Ali ने जीत लिया था। ब्रिटिश तो हरदम एक तरफ थे ही। तीसरे वाले में जब Tipu Sultan आए तो ये कूटनीतिक समझ शायद उतनी नहीं उनके मंत्रिपरिषद ने दी होगी, तो सारे के सारे जो हैं ब्रिटिश की तरफ थे, Tipu Sultan एक तरफ था। शायद इसी कारण से तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध जो है ये हार गए रहे होंगे। जो ये दूसरा युद्ध है, इसमें ध्यान रखना है कि दूसरा जब आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था तो इसके बाद संधि हो गई थी। दूसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद इसको बोलते हैं मंगलौर की संधि। कब? मार्च सत्रह सौ चौरासी में, यानी सत्रह सौ बयासी में तो Haider Ali की मृत्यु हो गई थी। फिर दो साल तक अंग्रेज और Tipu Sultan के बीच में झड़प होती रही सत्रह सौ बयासी से चौरासी तक। फिर अप्रैल सत्रह सौ चौरासी में, जनवरी फरवरी मार्च, मार्च सत्रह सौ चौरासी में इसको बोलते हैं मंगलौर की संधि, ठीक ना, मंगलौर की संधि हुई थी। कब? मार्च सत्रह सौ चौरासी में, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद। मंगलौर की संधि में यही बातें थी कि एक दूसरे के इलाका लौटा दिया जाए, इस टाइप का। फिर तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध यहाँ पर हुआ। इसमें Tipu Sultan जो है वो हार गया, अंग्रेज वाला पक्ष जीत गया। और तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के समय में कॉर्नवालिस भारत का Governor General था। जब ये जीते तो सत्रह सौ बानबे में संधि हुई, जीतने के बाद ही संधि होगी, संधि समझौता। Tipu Sultan हारे हुए थे तो बेचारे हो गए थे, तो सत्रह सौ बानबे में संधि की शर्तों को Tipu Sultan को मानना पड़ा। संधि इनके ऊपर क्या थोपी? पहले तो ये कि अपने राज्य का, मैसूर राज्य का जितना भी इलाका है उसका आधा इलाका जो है, हाफ ऑफ द स्टेट, वो अंग्रेज़ों को और उनके साथियों को, उनके साथी कौन? निजाम, मराठा, कर्नाटक, ये सब जो हैं अंग्रेज़ों के साथी, उनको लौटा दिया जाए। तो आधा इलाका इनको दे देना पड़ा। दूसरा, तीन करोड़ रुपए, तीन करोड़ रुपए युद्ध क्षति के रूप में Tipu Sultan को अंग्रेज़ों को देना पड़ा था। तो ये दो संधि की बातें थी। और कॉर्नवालिस ने जब ये युद्ध जीता तो कॉर्नवालिस ने एक टिप्पणी दी थी, उसने कहा कि तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध इस तरीके से है, Tipu Sultan के साथ जो युद्ध लड़े वो इस तरीके से है कि हमने अपने शत्रु को भी हरा दिया और अपने मित्रों को मजबूत भी नहीं होने दिया, अपने मित्रों को मजबूत भी नहीं होने दिया और शत्रु को हरा भी दिया, शत्रु को हरा भी दिए और मित्रों को मजबूत भी नहीं होने दिया। क्यों? क्योंकि आधा राज्य तो अंग्रेजों को मिला, उनके साथियों को मिला, लेकिन अंग्रेजों ने जो उनके साथियों को यानी कर्नाटक को, निज़ाम को जो क्षेत्र दिए वो रणनीतिक रूप से, सामरिक रूप से, सैनिक रूप से उपजाऊ के उससे कृषि के रूप में उपजाऊ नहीं थे, अच्छे नहीं थे भूमि। यानी अंग्रेजों के साथियों ने अंग्रेजों को साथ तो दिया, लेकिन कॉर्नवालिस बुद्धिमान था, वो बेकार बेकार क्षेत्र दे दिया किसको? अपने साथियों को, और अच्छा क्षेत्र खुद रख लिया जो रणनीतिक सामरिक महत्व के थे। तो कॉर्नवालिस ने टिप्पणी की थी, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं, महत्वपूर्ण पंक्ति है कि ये टिप्पणी किसने की थी कि हमने अपने शत्रु को हरा भी दिया और मित्रों को मजबूत भी नहीं होने दिया। तो ये टिप्पणी की थी कॉर्नवालिस ने। कब की थी? तो सत्रह सौ बानबे में की थी। और इस संधि को क्या बोलते हैं? इस संधि को श्रीरंगपट्टम की संधि, श्रीरंगपट्टम की संधि बोलते हैं इसे। तो श्रीरंगपट्टम किस संधि हुई जो कि सत्रह सौ बानबे में हुई थी, जिसमें संधि की ये दो शर्तें थी जिसको Tipu Sultan को मानना पड़ा था।
अब कॉर्नवालिस का शासनकाल सत्रह सौ तिरानवे में समाप्त हो गया, खत्म हो गया। उसके बाद आगे sir John Shore. Sir John Shore अहस्तक्षेप की नीति का पालन करते थे कि भैया आप जैसा काम कर रहे हैं करिए, हम आपके शासन में आंतरिक जो मामले हैं उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे, अहस्तक्षेप करेंगे, हैं। तो इस कारण से Tipu Sultan का जो राज्य है सत्रह सौ बानबे से सत्रह सौ अट्ठानबे तक चलता रहा, ठीक से चलता रहा। बहुत कमज़ोर हो चुकी थी, छीड़ हो चुकी थी, क्योंकि आधा इलाका उसका चला गया था अंग्रेजों के कब्जे में, तो छेड़ तो हो चुकी थी। लेकिन उसके बाद वाला जो आया गवर्नर जनरल जन, सर जॉन शोर, वो थोड़ा सा विनम्र टाइप का हम कह सकते हैं। उसने Tipu Sultan की प्रशंसा भी की थी। उसने ये प्रशंसा करी कि जो मद्रास वाला इलाका है वहाँ के जो किसान हैं वो भी उतने खुशहाल नहीं हैं जितने खुशहाल मैसूर वाले किसान हैं। यानी मैसूर के किसान was more happier than Madras वाले किसान। तो सर जॉन शोर की ये टिप्पणी थी, हस्तक्षेप की नीति का पालन करते थे, तो इनके शासनकाल में Tipu Sultan को बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन सत्रह सौ अट्ठानवे के बाद यानी कि सन सत्रह सौ निन्यानवे में कौन आया? सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच ये चले थे, सत्रह सौ तिरानवे अट्ठानवे तक चले सर जॉन शोर, तो ये सत्रह सौ निन्यानवे में आएंगे ना भैया, सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ पाँच चले कौन? लॉर्ड वेलेजली। तो सत्रह सौ निन्यानवे में जब लॉर्ड वेलेजली आए तो इनके बारे में कहा जाता है कि ये एक साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल थे। साम्राज्यवादी मतलब कि अपने क्षेत्र को बढ़ाना, कोई भी साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से अपने क्षेत्र को बढ़ाना वाली नीति का पालन करते थे लॉर्ड वेलेजली। और इन्होंने सत्रह सौ निन्यानवे में एक एक योजना लेकर के आए कि क्षेत्र को भारत जो ब्रिटिश इंडिया है उसमें कैसे मिलाया जाए। तो उनका लॉर्ड वेलेजली का मानना था कि बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा करने से क्या होगा, संसाधन का नुकसान होगा, तो लड़ाई झगड़ा नहीं किया जाए, उनको एक सीधा सीधा एक पत्र भेजा जाए, एक डॉक्यूमेंट भेजा जाए। उस डॉक्यूमेंट का नाम था सहायक संधि। सहायक संधि। तो क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि सहायक संधि कौन लाया था? तो लॉर्ड वेलेजली लाया था। कब लाया था? सत्रह सौ निन्यानवे में लाया था। और दो हज़ार बीस के ही आईएएस के परीक्षा में, दो हज़ार बीस के आईएएस की परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछा है कि लॉर्ड वेलेजली की भारत में विस्तार की नीति क्या थी। ये क्वेश्चन आईएएस की परीक्षा में पूछा गया है। तो विस्तार की नीति क्या थी? तो लॉर्ड वेलेजली की भारत में विस्तार की क्या नीति थी उसको कभी विस्तार में चर्चा करेंगे, एक आध घंटे में चर्चा करेंगे अच्छे से। लेकिन भाई सिर्फ इतना जान ले कि उसने सहायक संधि की नीति लाई थी और यही सहायक संधि की नीति चौथे वाले आंग्ल मैसूर युद्ध की एक पृष्ठभूमि तैयार कर दी थी, क्योंकि लॉर्ड वेलेजली कह रहे थे कि उनका लॉर्ड वेलेजली का मानना था कि Tipu Sultan बड़ा मजबूत है, बड़ा आत्मविश्वासी व्यक्ति है, वो अपने राज्य को ऐसे नहीं जाने देगा, बहुत मजबूत है वो। तो उसने कहा कि किसी भी तरीके से Tipu Sultan को हराना है, उसको कमज़ोर करना है।
तो वो सबसे पहले तो सहायक संधि वाला जो पत्र है, जो एग्रीमेंट है, उसको सबसे पहले भेजा Tipu Sultan के पास। Tipu Sultan पढ़े सहायक संधि की शर्तें। सहायक संधि में एक दो तीन बातें पता ही होगा। पहली बात ये थी कि जो सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर देगा तो वो अपना जो एक्सटर्नल जो चीज़ होती हैं, यानी कि जैसे आज में भारत सरकार में क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में जो संचार होता है, कम्युनिकेशन, जो इंटरनेशनल जो ट्रेड होते हैं, जो इंटर, इंटर, इंटरनल इंटरनेशनल जो रिलेशन होते हैं, आईआर, वो हो गया, जिसकी सॉवरेनिटी होती है वो केंद्र सरकार के अंडर में होती है। ऐसे ही सहायक संधि जो साइन कर देता था तो इसका मतलब ये था कि अब आपकी जो सॉवरेनिटी है, जो संप्रभुता है, वो अंग्रेज़ों के हाथ में आ गई है। मतलब ये कि आप अपना सैनिक नहीं रख सकते, अपना सिक्योरिटी नहीं रख सकते, आप किसी दूसरे देश से, किसी दूसरे साम्राज्य से बातचीत नहीं कर सकते बिना अंग्रेज़ों की मदद से। यानी अब आपकी बात अंग्रेज करेंगे। यानी अगर सहायक संधि पे Tipu Sultan साइन कर देते हैं तो मैसूर को, यानी Tipu Sultan को अगर मान लो बात करनी थी बंगाल से, मान लो बात करनी थी, तो ये नहीं बात कर सकते थे। इनके राज्य में एक रेजिडेंट रख दिया जाता, जो सहायक संधि साइन करता उनके राज्य में एक रेजिडेंट रख दिया जाता, वो रेजिडेंट बात करता मैसूर की तरफ से। तो रेजिडेंट अगर इंटरनेशनल रिलेशन सुधार रहा है, संबंध बना रहा है आसपास में, बगल में, दूर दूर में दूसरे देशों से, इसका मतलब इन, जो इंटरनेशनल रिलेशन है, जो कम्युनिकेशन है, वो सब तो उसके हाथ से गया। इसका मतलब कि सहायक संधि साइन करने वाले की जो सॉवरेनिटी है वो चली जाती थी। तो ये Tipu Sultan ने अच्छा नहीं माना अपने जो जो आत्मनिर्णय का सिद्धांत होता है, जो कि संविधान निर्माण के समय में 1717 के आसपास में आत्मनिर्णय का सिद्धांत आया था कि हमें अपना संविधान खुद बनाना है। तो आत्मनिर्णय का सिद्धांत Tipu Sultan के हाथ से चला जाता। तो Tipu Sultan ने समझा कि ये हमारे आत्मविश्वास पर आघात है, जो हमारे जो आत्मशक्ति है, आत्मनिर्णय है, उस पर आघात है। उसने सहायक संधि को साइन करने से मना कर दिया। जब सहायक संधि से मना कर दिया, वेलेजली तो साम्राज्यवादी है, उसको कुछ ना कुछ बहाना चाहिए। उसने बहाना बनाया, कहा कि ये तो जो Tipu Sultan है वो तो कुस्तुनतुनिया से, फ्रांस से, टर्की से, चाइना से, खाड़ी वाले देशों से तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बना रहा है, ये तो मराठा से, निजाम से अंग्रेज़ों के विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है। ये झूठ है, उसके ऊपर आरोप लगा दिए कि Tipu Sultan ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है। ऐसा वैसे जब आरोप लगाने लगे तो इनको बहाना अपने तरफ से खुद गढ़ दिए कि Tipu Sultan ऐसा है वैसा है। इसके कारण से लॉर्ड वेलेजली जो है युद्ध का आह्वान कर दिया कि भाई ये युद्ध लड़ो, ये तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बना रहा है, हमारे ऊपर हम हमको हराने के लिए षड्यंत्र रच, रच रहा है। तो इसने जो है युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार कर दी, इसी कारण से युद्ध हुआ। Tipu Sultan कुछ नहीं बोला था, वो तो कमज़ोर था, आधा राज्य चला गया, 3 करोड़ चला गया, पूरे एकदम कमज़ोर हो गया है, वो क्यों बोलेगा। सहायक संधि नहीं माना क्योंकि वो आत्मविश्वासी था।
इसने अपनी तरफ से बहाना बना दिया, अपनी तरफ से आरोप लगाए और अपनी तरफ से ही युद्ध के मैदान में उतर गए और Tipu Sultan से युद्ध करने लगे। तो यही आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ, आंग्ल Mysuru War. और चौथा वॉर कब हुआ? तो 1799 में हुआ। किसके बीच में हुआ? तो लॉर्ड वेलेजली या कहें कि अंग्रेज़ों के बीच में और Tipu Sultan के बीच में हुआ था। इसमें Tipu Sultan हार गया था, इसकी मृत्यु हो गई थी। श्रीरंगपट्टम, श्रीरंगपट्टम कौन सा इलाका है? श्रीरंगपट्टम वही इलाका है जो उसकी राजधानी थी। तो श्रीरंगपट्टम Tipu Sultan की राजधानी थी, मैसूर की राजधानी थी। तो श्रीरंगपट्टम में वो मर गया। और कक्षा आठ की एनसीईआरटी पुस्तक में छपा भी हुआ है कि उसको एक जगह पे लिटाया गया है और कोई एक जनरल हैं, शायद लॉर्ड वेलेजली ही हैं, कोई एक हाथ उठा करके ऐसे जा रहे हैं कि हमने तो Tipu Sultan को मार दिया है, और उसकी तस्वीर खींची गई, चित्रकारी की गई है, छाया चित्र बनाया गया है। तो श्रीरंगपट्टम में वो आखिरी समय तक युद्ध लड़ता रहा और उसकी एक प्रसिद्ध उक्ति थी, प्रसिद्ध वाक्य था कि जो है गीदड़ की तरह बहुत लंबी जीने जीवन जीने से अच्छा ये है कि शेर की तरह एक दिन जियो। यानी गीदड़ की तरह लंबी जीवन जीने से अच्छा है कि हम एक दिन शेर की तरह जिएं। तो ये उसकी एक प्रसिद्ध उक्ति थी। यही प्रसिद्ध उक्ति बोलते बोलते श्रीरंगपट्टम के दुर्ग पर उसका मृत्यु हो गया और यहीं पर आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो गया। और तब जा कर के ये जो मैसूर है, मैसूर पर भी अंग्रेज़ों का कब्जा हो गया। और जब चौथे युद्ध में, श्रीरंगपट्टम के युद्ध में जो है ये हार गए थे, इनकी मृत्यु हो गई थी, तो वाड्यार वंश जो है, सबसे पहले जो बताए थे वाड्यार वंश, जो कि सत्रह सौ पैंसठ में, पंद्रह सौ पैंसठ में जो वाड्यार वंश था, तो वाड्यार वंश के एक छोटे मोटे ऐसे राजा थे, उस राजा को श्रीरंगपट्टम या कहें कि मैसूर का एक, एक नाम मात्र का शासक बना दिया था। तो यहीं पर ये जो अध्याय है, ये अध्याय यहीं पर समाप्त हो जाता है। तो इसमें बहुत सारे ऐतिहासिक घटनाक्रम थे, तो उम्मीद करते हैं कि यह समझ में आया होगा। इसके बाद जो है आंग्ल और मराठा के बीच में क्या संबंध रहे हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें फ़िलहाल इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।